तो दोस्तों OnePlus का OnePlus Nord CE 3 Lite ये फोन बहुत जल दिंगे में लाउंच होने वाला है और इसके साथ OnePlus का वर्स भी लाउंच होने वाला है तो date confirm चुका है तो टेक के बाते कि इस वीडियों हम उसी के बारे बात करेंगे क्या उसका प्राइच हो सकता है और किस तरह दिखने को मिलने वाला इन सब के बारे में बात करेंगे तो अगर आपको जाने में इंट्रेस्ट है तो देखते रहे हैं इस वीडियो को तो इस बताए कि OnePlus का Nord C3 Lite के बात करेंगे तो सबसे पहले किस तरह दिखते हैं उसके बात करते हैं तो यह आप देख सकते हैं फोटो किस तरह आपको देखने को मिलेगा जो बाकी OnePlus का डिस्पले आपको यहां पे देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं तो 6.7 इज का यहां पर फुलस्ट प्रस वाला LCD आपको एमोलेट नहीं मिलेगा लेकिन 1080p वाला डिस्प्रेम लेगा और 120Hz का रिफ्रेस्ट भी देखने को मिल जाएगा अब यहां पर प्रोस्टर के बारे बात रहते हैं तो क्वेलकम का 695 वाला प्रोस्टर मिल जाएगा और एंटेनों का 619 वाला जीप्यू आपको देखने को मिल जाएगा यहां तो कुछ वाला जाएगा और साथ-साथ आजकल जो वर्ट्र मेमडी सिस्टम चल रहा है वह भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा अब यहां पर बात कते हैं तो फोटो से आप पता चल जाएगा कि पीछे की तरफ ट्रेबल का मेरा का सेटना पर जो में केमरा होगा 108 MP का होगा कानिक तरफ तरफ के पर पासचा गांचा है तक आऊ-चाघझ टरफ के बात करेंद दिखिसंट वाल уп मिल जाएगा और वोक्त कर आपी यहां पर देखने को नहीं मिलेगा पांच क rubbish गैटरी मिटेका और शूब्लकल डिचों मिल ऌर्बकन के पांटर ने कर एंते कह और की यह तो यहां पर दू आपा साइज से यहां पर दू कलर में देखने को मिल सकता है कि उनीजिके के अंदर इसका प्राइस स्टाइटिंग वेरीन आपको देखने को मिल सकता है आप यहां पर यह कब लाउंच हो रहा है तो 4th April को यह लाउंच हो रहा है इसके साथ उसका OnePlus का बर्स भी लाउंच हो रहा है नौट बॉलते हैं वह भी आपको देखने को मिल जाएगा कहां पर आपको देखने को मिल जाएगा तो यह था दोस्तों OnePlus Nord C3 Lite की कहानी यह पर Nord 3C Lite इसके खानी आई ho पको पता चलिए और काइसा है प्राइज क्या हो सकते हैं कर दोस्तों कॉपह को देखना हो मिल जाए होगा किस तरह मिलें सबसक्राइब नहीं किये तो यहां पर आपको लाउल से गृट करदेना और सब्सक्राइब कर देना और इन परम सं अच्छा लगा झाल झाल